राम की सेवा करते करते वस्मे कर लिया राम को अगर राम की किर्पा चाहिए खुश रखो हनुमान को प्रभुश्री राम जब बनवास से अयोध्या लोटे उनका रास्तिलक हुआ अपने महल में आराम से रहने लगे साथ राम जी की सेवा के लिए हनमान जी भी आये थे माता सीता ने मन में विचार किया अगर हनमान जी इनके साथ रहे तो प्रभू की सेवा का मुझे नहीं मिलेगा इसलिए आपस में सेवा बांट लेनी चाहिए सब ने अपनी अपनी सेवा बांट ली हन्मान जी से माता बोली हनुमान तुमारे हिस्से में यही सेवा आई है कि जब भी प्रभुस्री राम को उबासी आए तो चुटकी बजा देना हन्मान जी महराज खुस होगे जो भी सेवा मिले वही ठीक और सोचने लगे कि पता नहीं कब राम जी को उबासी आएगी कम मैं चुटकी बजाओंगा उन्होंने एक काम किया हाथ ओ हाथ चुटकी बजाना सुरू कर दिया इधर हन्मान जी चुटकी बजाए और उधर राम जी को उबासी आए ना हनमान जी की चुटकी रुके ना राम जी की उबासी पूरे राज महल में हंगामा मच गया राम को आने लगी उबासी चेरे पे सब के छाई उदासी चुटकी बजाए हनमान ये मच गया हंगामान चुटकी बजाए हनमान के मच गया हंगामान दाक्तर और वैदी आए रोगपा कड़ना पाए धेद उबासी का ये कोई समझना पाए रामे दुखी है दुखी है सारे रामे का संकटी कोई न तारे चुटकी बजाए हनुमा ये मची गया हंगामा हंगामा चुटकी बजाए हनुमान ये मची गया हंगामा चुटकी बजाए हनुमान ये मची गया हंगामा मसलाए हनुमान ये मची बजाए हनुमान ये कोई समेनुमान कैसा ये रोग लागा सबका है भीरज छूता कोले यू लक्ष मन लाओ हनुमान को वो ही बचाएंगे भैया के प्राण को चुटकी बजाए हनुमान के मची गया हंगामान हंगामान चुटकी बजाए हनुमान के मची गया हंगामान चुटकी बजाए हनुमान के मची गया हंगामान वो छटके उपर बैठा चुटकी बजा रहा हैं अपने मालिक की देखो महिमा सुना रहा है राम की सेवा तुम ही करोगे पनवारी उनके साथ रहोगे ताली बजाओ हनुमान के मची गया हंगामान ताली बजाओ हनुमान के मची गया हंगामान राम को आने लगी उबासी चेहरे पे सब के छाई उदासी चुटकी बजाओ हनुमान के मची गया हंगामान चुकी बजाओ हनुमान के मची गया हंगामान चुक्की बजाए हनुमान ते मची गया हंगामान